दिल्ली शायद देश में नहीं दुनिया में पहला ऐसा शिक्षा विभाग बना है दिल्ली का जहां उसने अपना शिक्षा गीत बनाया है और इस गीत को बनाने में बहुत सारे लोगों ने भूमी का निभाई है जो आज उदिध जी जैसे मैंने कहा और योगेश्दी सामने ब्यटे हुए हैं विशेश रूप से इनका इन्पुट बहुत लगातार इस गीत को बनाने में मिला, इसके वीडियो से लेके इसके लिरिक्स तक, इसके म्यूजिक तक में इनों ने बहुत योगदान दिया, एक बहुत प्यारे मित्र है मेरे और जो यहां नहीं है आज, इस सभा में नहीं है ल हमारा इरादा है, उसको शब्द दिये हैं, आलोक श्रिवास्तर जी, मैं उनको भी बधाई देना चाहता हूँ, कि उन्होंने, हम कह सकते हैं कि दिल्लीत को शब्द दिये हैं, पर मैं अगर इसको और खोल के कहूँ, तो शायद ही दुनिया में कोई ऐसा शिक्षा विभाग होगा या सायद ही दुनिया में शिक्षा का कहीं काम हो रहा होगा, जहां बैठा हुआ आदमी ये नहीं मान के चलेगा, कि अरे, ये तो मेरा भी रादा था, ये तो मेरा ही रादा है, तो दुनिया भर के शिक्षा के काम को जिन्होंने बोल दिये हैं, और बहुत मशूर गा जिसके लिरिक्स पे जिसके ट्यून पे अभी आप सब लोगों ने इसको बार-बार गाया और बार-बार गाएंगे भी मैं उन सब को भी बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने हम सब को इतना एक शांदार गीत दिया है प्यारे बच्चो अध्यापक साथियो हम सब पिछले 57 साल से दिल्ली की एजुकेशन जर्नी में रोज नया इबदलाव देख रहे हैं इन बदलावों की सबसे निचली सीड़ी पे खड़े हुए हैं हमारे शांदार स्कूल जहां नई बिल्डिंग्स बन रही हैं जहां पुरानी हो जा रही हैं उसको नया शांदार बिल्डिंग में बदला जा रहा है नया आर्किटेक्चर प्राइवेट स्कूलों से भी बहतर दिखने वाले स्कूल काजल बैठी हुई हैं जिन्होंने इसको पूरे को एडिट किया है हमारे सामने लेके आई हैं उनका छुट गया मुझको तो मैं बता रहा था कि इतने शांदार स्कूल बने लेकिन अगर कोई हमसे या आपसे पूछे कि भई पढ़ने का इरादा क्या है कोई मुझसे पूछे शिक्षा मंत्री हो शिक्षा मंत्री के रूप में काम कर रहे हो अरविंद केजरिवाज जी माने मुख्यमंत्री जी से पूछे मुख्यमंत्री हो पूरे दिल्ली में शिक्षा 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 की बात कर रहे हो इरादा क्या है कोई हमारे डारेक्टर साब से पूछे कि भई तीन तीन चार चार आईए सदिकारी हैं बैठे हैं, इतने senior senior officers आगे बैठे हुए हैं, principals बैठे हैं, teacher बैठे हैं, अगर खाली school school का देखें तो 14 साल बच्चे की जिन्दगी से ले लेते हो शुरुवाती, और school और college दोनों को मिला दें, तो करीब करीब 20 साल बच्चे की जिन्दगी से निकाल लेते हो, शुरुवाती, महत्पूर्ण 20 साल बच्चे की जिन्दगी से निकाल लेते हो, इरादा क्या है, चाहते क्या हो, पढ़ाओ, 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 इस पढ़ाने का इरादा ली पुरानी education policy ली national curriculum framework बनाये उस से पुरानी education policy ली 25-25, 60-60 पन्ना शैलिंडर जी कितने पन्ने की नई education policy है 68 पन्ने की नई education policy में जो बात कहने की कोशिश की है वो हमने इस गाने में कह दिये ये हमारे दिल्ली के शिक्षागीत में कह दी गई है दुनिया का कोई भी बच्चा कोई भी माबाप अगर अपने बच्चे को अच्छी एजुकेशन के लिए कोई सपना देखना चाहेगा तो आज इस गाने में समाहित है ये गीत केवल दिल्ली का शिक्षा गीत नहीं है, बलकि दिल्ली और देश को लेके देखा गया एक सपना है, कि हम पढ़ाना क्यूं चाहते हैं, हम पढ़ना क्यूं चाहते हैं, बीस साल एजुकेशन को देके हम हासिल क्या करना चाहते हैं, ये जो सुबह सात वजे से लेके र और हमारा इरादा कोई खाली अच्छे स्कूल बनवाना नहीं है, हमारा इरादा कोई फाइव स्टार चम चमाती हुई बिल्डिंग बनवाना नहीं है खाली, अच्छी पढ़ाई तो तब भी हो जाती थी जब लोग पेड़ के लिचे बैठके पढ़ा करते थे, आज सुविधाएं करेंगे, लेकिन इरादा खाली सुविधाएं देने का नहीं है, इरादा खाली ये नहीं है कि हम अच्छे नतीजे लाने लगें, ये अच्छी बात है कि हमारे 100% बच्छे पास होने चाहिए और होने लगें, हमारे बच्छे IIT में जाने चाहिए, JEE में जान जाने लगें लेकिन इरादा खाली ये नहीं है अच्छी बिल्डिंग बनवाना भी इरादा है अच्छे नंबर लेके आना भी इरादा है अच्छी डिगरियां देना भी इरादा है अच्छी नौकरियां देना भी इरादा है लेकिन इरादा इससे कहीं बड़ा है इरादा इ एक एक शब्द में वो बात आपके सामने आज रखी गई है, मैं इसके लिए पुरी की पुरी टीम को बधाई देता हूं और ये भी समझता हूं कि इस गीत को हम सब लोग केवल एक रिचुल के रूप में नहीं लेंगे, एक सरकारी कायरकरम में प्रस्तुत गीत के रूप में नहीं लेंगे, बलकि रोज हर सुभे बच्चा और अध्यापक उठके इस गीत को एक बार सुन लेंगे, तो उनको ये ध्यान में आ जाएगा कि मैं जो ये स्कूल जा रहा हूं, या स्कूल से जो होमवर्क मिला है, पढ़ने का काम मुझको मिला है, उसके पीछे इरादा क् ये नहीं है कि ट्रिग्नोमेट्री में कोई पाइथागोरस समझ में आ गई तो इरादा पूरा हो गया, या हिस्ट्री का कोई कॉझक समझ में आ गया तो इरादा पूरा हो गया, इरादा उससे कहीं आगे का है, इरादा देश खड़ा करना है, इरादा समाज खड़ा करना ह इरादा ऐसे लोगों का देश खड़ा करना है जिनको पढ़े हुए देख के लोगों कह सके ना कि पढ़ा हुआ तो है पढ़ा लिखा आदमी अच्छी नौकरी अच्छी सेलरी वाला आदमी अगर गाड़ी में 20-25 लाग की गाड़ी में बैठे और इंडिया गेट पे आइसक्रीम खाके आइसक्रीम का रैपर महीं फैक जाए तो सवाल हमारे मन में और उसके मन में और सब के मन में उठना चाहिए कि अगर 20 लाग की गाड़ी में बैठके और 20 लाग रुपे महीने की सेलरी लेके इंडिया गेट पे आइसक्रीम खाके अगर आइसक्रीम का रैपर हुआ सड़क पे फैक देते हो तो पढ़ा ही क्या अगर हमको अपने साथ पढ़ने वाले बच्चों में अपने आसपास रहने वाले लोगों में जिन दफ्तरों में जाके हम काम करेंगे उन दफ्तरों में अगर हमको किसी व्यक्ति के जातपात के आधार पे ये लगता है कि ये छोटी जाती का है या मैं छोटी जाती का हूँ ये बड़ी जाती का है ये मैं बड़ी जाती का हूँ अगर जाती का छोटा बड़ा होना हमारे अंदर रह गया तो फिर पढ़ा ही क्या और बच्चों खास तोर से लड़कों को कहना चाहता हूं कि अगर हमारे मुहों से कभी भी महिलाएं शब्द कहते हैं तो वेग लगता है मैं बात specific होके कहना चाहता हूं कि हम सब जिस घर में रहते हैं उस घर में एक माँ होती है बहन भी होती है लड़कों को खास तोर से मैं कहना चाहता हूं इतने सारे लड़के बैठे हैं, इस्टुडेंट्स, कि मा होती है, बहन होती है, कहीं पढ़ रहे होते हैं, हमारी एक दोस्त, हमारी एक कलीग होती है, कहीं काम कर रहे होते हैं, अगर हम भूल से भी उसको लड़की होने के नाते उसके उपर कुछ गलत सोचते हैं, या उसको क इनसा में अगर इनसा को देखना पाए तो वो पढ़ा ही क्या। तो बिल्कुल दिल्ली के सरकारी और मैं तो कहूंगा दिल्ली के क्या देश भर के स्कूलों से निकलने वाले हर बच्चे के मन में अपने अंदर ये सवाल होना चाहिए कि अगर मैं महिलाओं को इजत नहीं दे पा रहा हूं तो मैं पढ़ा ही क्या। ये जो रोज सडकों पर गुंड़ाई के वीडियो देखते हो ना, दिखते हैं ना, दर लगता है कि हमारे देश को क्या हो गया। ये जो कुछ लोग हमारे देश को लफंगा और गुंड़ों का देश बनाने जा रहे हैं ना, इसलिए इस गाने के सुरू में एक लाइन कही गई है। पढ़ेंगे हम की हम को कोई लड़वा न पाए। अगर पढ़े हुए लिखों, पढ़े लिखे लोगों को कोई आपस में लड़वा दे तो फिर पढ़े लिखे हम हुए कि मुर्ख हुए। अगर पढ़े लिखे 20 साल, 12 साल, 14 साल स्कूल के करने के बाद और 4-6 साल कॉलिज की डिगरी करने के बाद के पढ़े लिखे लोगों को कोई आपस में किसी मुर्खता कुपूर्ण बात पर लड़वा दे, तो हम पढ़े लिखे हुए क्या? पढ़े लिखे हुए कि हुए तो अगर कोई हम को लडवा पाये तो फिर मूख हुए न कि फिर हम पढ़े लिखे क्या यह गाना रोज हमें दियान दिलाएगा रोज हमको दिखान दिलाना चाहिए इस गीत को कि अगर हमको को कोई मुर्खों की तरह लडवा दे तो फिर हम पढ़े लिखे क्या जो सड़कों पे लफंगे घूमते हैं गुंडे घूमते हैं आजकल कोई किसी के घर में घुज जाता है कोई किसी के दुकान में घुज जाता है पचास लोग खड़े होके सड़क पे गुंड़ाई करने हम महिलाओं को नहीं छेडेंगे हम बत्तमीजी नहीं करेंगे हमको ऐसा देश ची ऐसा इरादा लेके हम सब लोग पढ़ने और पढ़ाने के काम में लगे हुए हैं इसलिए गाना हमारा संकल्प है हमारा इरादा है कि हम ऐसा समाज खड़ा करना चाहते हैं हम ऐसा देश पाता वंड चाहते हैं, जहां कोई लफंगई ना हो, गुंड़े ही ना हो, कोई महलाओं की बेजती ना करता हो, आपस में ना लड़ते हों, बलकि सब प्रेम से रहके एक दूसरे का साथ देखे, एक देश के रूप में, एक राष्ट्रिय एक टीम के रूप में खड़े हों, और ज्यान और विज्यान में इतनी तरक्षी करें, इतनी तरक्षी करें, कि सारी दुनिया के भारत के लोगों सलाम है आपको, भारत के लोगों नमस्कार है आपको, सारी दुनिया हमें यहाँ पे देखे, मैं आप सबको एक बार पुन्हें बधाई देता हूँ, और अपेक इस गीत को हम जितना स्कूल की जिंदगी में बच्चों की जिंदगी में उतारेंगे और खाली रिचुआल की तरह नहीं, खाली यह नहीं कि इसको रट के सुनाओ दो नंबर मिल जाएंगे, ये रट के वाले दो नंबर से किसी को पूरी जिंदगी में negative ही, negative रहता है, समझ के जी के कहीं कोई बच्चा अगर पढ़ा लिखा बच्चा पढ़ने लिखने वाला बच्चा अगर कोई ऐसी चीज कर रहा हो तो उसके सामने प्रिंसिपल या टीचर बात कर ले कि भाई गाने में नहीं सुना क्या पढ़ा ही क्या अगर डॉट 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 और मैं तो कि अगर हम शिक्षा मंतरी से लेके और अध्या पक्ता कि स्कूल में खड़ा हुआ कोई भी करमचारी अगर कोई ऐसी हरकत करे कोई ऐसा काम करे कि जिससे बच्चों के मन में आये कि यह भी तो पढ़ा लिखा है लेकिन कैसा पढ़ा लिखा है इस पेस दीजिए कि बच्चा ख यह भी अध्यापक से लेकर और हम तक की शिक्षा सचीव शिक्षा निदेशक से लेकर शिक्षा मंतरी तक की सब के उपर सवाल उठा सकें यह वाली हरकत आपकी पढ़ेलु लोगों वाली लगनी रही है ये बच्चों को हमें अधिकार और बच्चों के अंदर हिम्मट डालनी चीए ये गाना सफल हो जाएगा, ये गीत देना सफल हो जाएगा रिच्वल नहीं देना है, कोई टिक मार्क नहीं करना है कि लीजे आज से दिल्ली का एक शिक्षा गीता गया मैं आपको बहुत बहुत शुब कामना देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये गीत हम सब के अंदर के भावों को जगाए रखेगा और हम सब के अंदर वो परिवर्तन लाने के लिए सफल होगा, काम्याब होगा, जिसके लिए हम अपनी शिक्षा को 20 साल देते हैं बहुत बहुत शुब कामना देते हैं, बहुत बहुत मैंसका हूँ